Hello दोस्तों, एक बार फिर से नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज हम एक ऐसे स्टॉक पर बात करने वाले हैं जिसका प्राइस की बात करें तो फिलहाल हमें 500 के आसपास में ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों जब स्टॉक की प्राइस 300 के आसपास में ट्रेड करते हुए देखने को मिला था, वहां से आप लोगों को वीडियो बना के डिस्कस किया था। दोस्तों इस स्टॉक में हमें खरीदारी करना चाहिए, फ्यूचर में इसका प्राइस यहाँ से काफ़ी आगे जाते हुए देखने को मिलेगा। हालांकि हमें 300 का स्टॉक रफली 700 प्लस में भी हमें जाते हुए देखने को मिला और वहां से काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से इस स्टॉक ने गिरावट शो किया था, जिसके वजह से इसका प्राइस 400 प्लस में आते हुए हमें देखने को मिला था। लेकिन दोस्तों यहाँ से फिर से हमें रैली देखने को मिल रहा है। हालांकि इसका दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है, उसमें सेल्स में थोड़ा सा हमें गिरावट देखने को मिल रहा है, फिर भी इस स्टॉक में अच्छा खासा हमें आजकल रैली देखने को मिल रहा है। फ्यूचर में इसका प्राइस फिर से हमें यहाँ से काफ़ी आगे जाते हुए देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैं वीडियो से पहले एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरा जो भी वीडियो आएगा नेक्स्ट उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग से बात कर रहा हूँ Laurus Labs लिमिटेड के रिगार्डिंग। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो पिछले ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक ने सात परसेंट से एबव का काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से रैली शो किया था, जो कि अपने आप में काफ़ी अच्छा खासा है। हालांकि बात करें पिछले वन मंथ का इसका प्राइस का ग्राफ का, तो यहाँ पे हमें सात से आठ परसेंट का हमें गिरावट देखने को मिल रहा है। हालांकि बात करेंगे पिछले सिक्स मंथ में, तो पिछले सिक्स मंथ में इस स्टॉक ने बीस परसेंट से एबव का काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से गिरावट शो किया है। हालांकि बात करें पिछले एक साल का इसका प्राइस का ग्राफ का, तो अभी भी हम तो दोस्तों अभी भी हमें यहाँ पे 42% से एबव का हमें यहाँ पे रिटर्न देखने को मिल रहा है। हालांकि बात करें दोस्तों यहाँ से जिस तरीके से हमें इस स्टॉक ने गिरावट शो किया था, वहां पर भी आप लोग से वीडियो बनाकर डिस्कस किया था। दोस्तों अगर इस स्टॉक में हमें अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिल रहा है तो इसमें थोड़ा सा हमें खरीदारी करना चाहिए, क्योंकि फिर से हमें फ्यूचर में अच्छा खासा रैली देखने को मिलेगा। और आजकल हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से रैली देखने को मिल रहा है। फ्यूचर में इसका प्राइस फिर से हमें 700 के क्रॉस करके काफ़ी आगे जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो आप लोग चाहो तो इसके ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो। सबसे अधिक दिनों का अगर बात करें इसका प्राइस का, तो यहाँ पे 400% से एबव का हमें यहाँ पे मुनाफा देखने को मिल रहा है, जो कि अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हालांकि बात करेंगे यहाँ पे पिछले ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में कितना परसेंट का हमें खरीदारी होते हुए देखने को मिला, तो दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स परसेंट से एबव का हमें यहाँ पे डिलीवरी का पोजीशन देखने को मिल रहा है, जो कि अपने आप में अच्छा खासा है। वहीं बात करें इसका 52 लो एंड हाई का, स्टॉक ओनली 300 के आसपास में ट्रेड करते हुए देखने को मिला था पिछले साल। वहां से इस स्टॉक ने 700 प्लस का हाई शो किया है, जो कि काफी अच्छा खासा है। हालांकि बात करें इसका फेस वैल्यू का, तो यहाँ पे हमें यहाँ पे दो रुपया देखने को मिल रहा है, जो कि बात करेंगे क्वार्टर का रिजल्ट का दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हो दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने नेट प्रॉफिट में अच्छा खासा यहाँ पे गिरावट शो किया है। हालांकि बात करें इस स्टॉक में प्रमोटर का होल्डिंग का, तो यहाँ पे दोस्तों सत्ताईस परसेंट से एबव का हमें यहाँ पे होल्डिंग देखने को मिल रहा है, जो कि बात करेंगे क्या प्रमोटर का शेयर कोई प्लेस भी है, तो यहाँ पे हमें कोई प्रमोटर का शेयर फिलहाल हमें प्लेस नहीं देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक हमें फिलहाल ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। यहाँ से इसका प्राइस फिर से हमें आगे जाते हुए देखने को मिलेगा। आप लोग चाहो तो इसके ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो। हालांकि बात करेंगे रिजर्व फंड सरप्लस के रिगार्डिंग, तो दोस्तों यहाँ पे हमें रिजर्व फंड सरप्लस का फिगर एवरी ईयर का काफी स्ट्रॉन्ग तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। एवरी ईयर काफी अच्छा खासा इंक्रीमेंट के साथ में हमें यहाँ पे रिजर्व फंड सरप्लस का फिगर को देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे लॉन्ग टर्म बोरोइंग का, तो यहाँ पे हमें 382 करोड़ के आसपास का फिगर देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे यहाँ पे शॉर्ट टर्म बोरोइंग का, तो इस साल हमें इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है शॉर्ट टर्म बोरोइंग में थोड़ा सा पिछले साल के अकॉर्डिंग। हालांकि बात करेंगे फिक्स एसेट के रिगार्डिंग, तो फिक्स एसेट का फिगर भी अपने आप में काफी स्ट्रॉन्ग है। पिछले साल के अकॉर्डिंग इस साल जबरदस्त इंक्रीमेंट के साथ में हमें यहाँ पे फिक्स एसेट का फिगर देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे इस स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन का, तो यहाँ पे देख सकते हो छब्बीस हजार आठ सौ करोड़ से एबव का फिगर देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे सेक्टर के रेशियो के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे three five point three nine देखने को मिल रहा है, जो कि सेक्टर के रेशियो से इस स्टॉक का रेशियो हमें यहाँ पे थोड़ा सा निचले स्तर पर देखने को मिल रहा है। यानी कि जो इसका करंट प्राइस है वो भी काफी अट्रैक्टिव है। और दोस्तों आप लोग देख सकते हो पिछले ट्रेडिंग सेशन में कितना स्ट्रॉन्ग तरीके से इस स्टॉक ने रैली भी शो किया है। हालांकि बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू के रिगार्डिंग, तो पिछले फाइव ईयर का यहाँ पे ग्राफ हमें देखने को मिल रहा है और एवरी ईयर का ग्राफ काफी इंक्रीमेंट के साथ में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है दोस्तों। और इस साल का सबसे हाईएस्ट हमें यहाँ पे सबसे हाईएस्ट हमें यहाँ पे रेवेन्यू ग्राफ भी देखने को मिल रही है। हालांकि बात करेंगे नेट प्रॉफिट के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट का भी ग्राफ इस साल का सबसे हाईएस्ट हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि बात करेंगे दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने कितना सेल्स शो किया है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो सितंबर क्वार्टर के अकॉर्डिंग यहाँ पे दिसंबर क्वार्टर के सेल्स में थोड़ा सा हमें गिरावट देखने को मिल रही है, जिसके वजह से नेट प्रॉफिट में भी हमें अच्छा खासा यहाँ पे गिरावट देखने को मिला है। हालांकि बात करेंगे इस स्टॉक में एफ आई की होल्डिंग है, डे की होल्डिंग है, उससे पहले बात करें प्रमोटर का, तो यहाँ पर भी हमें यहाँ पर भी हमें सत्ताईस परसेंट से एबव का हमें होल्डिंग देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे यहाँ पे एफ आई की होल्डिंग का, तो यहाँ पे बीस परसेंट से एबव का हमें होल्डिंग देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे डी आई का, तो यहाँ पे छह परसेंट से एबव का हमें होल्डिंग देखने को मिल रही है। दोस्तों यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर का होल्डिंग भी हमें यहाँ पे फोर्टी थ्री परसेंट से एबव का है, जो कि काफी स्ट्रॉन्ग है। तो शेयर होल्डर रिटर्न भी अपने आप में काफी स्ट्रॉन्ग तरीके से देखने को मिल रहा है। आप लोग चाहो तो इसके ऊपर फोकस बनाकर रख सकते हो। स्टॉक अभी तक हमें काफी स्ट्रॉन्ग तरीके से मुनाफा दिया है और फ्यूचर में भी इसका प्राइस यहाँ से काफी आगे जाते हुए देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करें अगर यहाँ से थोड़ा बहुत हमें करेक्शन देखने को मिलता है तो इसका प्राइस 460 के आसपास में फिर से आते हुए देखने को मिलेगा। अदरवाइज फ्यूचर में इसका प्राइस 700 के भी क्रॉस करके आगे जाते हुए देखने को मिल सकता है। आप लोग इसके ऊपर फोकस बना के रख सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरा जो भी वीडियो आएगा नेक्स्ट उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएगा। ओके दोस्तों, थैंक यू, बाय।